नमस्कार, mradubhashi में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश की खबरों का Bulletin City Express, जिसमें हम जिक्र करते हैं मध्य प्रदेश की तमाम छोटी बड़ी खबरों का। इंदौर में संभावित तीसरी लहर व बढ़ते कोरोना मरीजों के आंकड़ों ने शहर की चिंताएं बढ़ा दी हैं। इसी के चलते स्वास्थ्य विभाग के साथ जनप्रतिनिधियों द्वारा बाणगंगा के सामुदायिक केंद्र का दौरा किया गया। यहां हॉस्पिटल के बेड, ऑक्सीजन प्लांट सहित तमाम सुविधाओं का जायजा लेकर पूर्व महापौर मालिनी गौड़ ने अधिकारियों को उचित व्यवस्था स्थापित करने के दिशा निर्देश दिए।
जी, ऑक्सीजन ऊपर है, लेकिन नीचे जो हॉल है उसमें ऑक्सीजन की व्यवस्था नहीं, अलग से सिलेंडर लगाए जाते हैं। लेकिन मैंने निर्देश दिया कि ये ऑक्सीजन की लाइन जल्द से जल्द डाल दी जाए। और ऊपर एक हॉल है जो बच्चों का खेलने का है, वहाँ विंडो लगाकर उसको भी उपयोग में लिया जाए। तो ये सब व्यवस्था हम देखने आए थे। तो कोरोना की लहर बढ़ रही है, तीसरी लहर शुरू हो गई है और हमको सब व्यवस्था चाक चौबंद करना है, तो हम ये सब व्यवस्था देख रहे हैं।
कोविड के मरीजों का इलाज होगा या कोविड केयर सेंटर रहेगा?
हाँ, कोविड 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 में जो गर्भवती महिला और जो बच्चे होंगे उनके, उसके लिए जो व्यवस्था करना है वो व्यवस्था हम लोग देखने आए थे, क्योंकि मैं गर्भवती महिला और उसका मुद्दा मैंने ही उठाया था और मुझे उसका अध्यक्ष बनाया, तो ये हम लोग विजिट करना आए थे।
इलाज रहेगा।
पंद्रह से अठारह वर्ष के बच्चों को वैक्सीन लगने की सोमवार से शुरुआत हुई, जिसके चलते स्कूली छात्र छात्राओं में उत्साह देखने को मिला। देपालपुर के शासकीय कन्या उच्चतर माध्यमिक विद्यालय में वैक्सीनेशन अभियान को उत्सव के रूप में मनाया गया। यहां सेंटर को रंग बिरंगे गुब्बारों से सजाया गया। वहीं छात्राओं में भी उत्साह दिखा।
देखिए, आज जो है तहसील देपालपुर क्षेत्र के सभी हाई स्कूल और हायर सेकेंडरी स्कूल में जो बच्चे हैं जिनकी उम्र पंद्रह साल से अधिक की हो चुकी है, उन सबको वैक्सीनेशन कराया जा रहा है और बच्चे जो है बड़े ज़ोर शोर से इस वैक्सीनेशन में मतलब भाग ले रहे हैं और निश्चित रूप से प्रशासन अपने काम को बड़ी आसानी से पूरा कर लेगा।
सर आपने कहा।
हाँ, ये मतलब बहुत अच्छी बात है कि बच्चे मतलब ना तो डर रहे हैं। मैंने बहुत से बच्चों से व्यक्तिगत रूप से बात किया कि भाई वैक्सीन लगाने में कोई दर्द हुआ हो, कोई घबराहट हुई हो, तो मुझे एक भी बच्चा ऐसा नहीं मिला जिसने इस प्रकार से बोला हो। तो इसका मतलब है कि वैक्सीनेशन आ, मतलब बहुत आसानी से आ, हो रहा है और अभी तक किसी भी प्रकार से कोई शिकायत की स्थिति नहीं।
की कन्या उच्चतर माध्यमिक विद्यालय देपालपुर में वैक्सीनेशन की शुरुआत हुई है। बच्चों में बहुत अधिक उत्साह है। बच्चियां वैक्सीन के प्रति बिल्कुल निडर होकर उत्साह के साथ अपना वैक्सीनेशन का डोज पूरा कर रही हैं। संस्था की तरफ से भी उनको नाश्ता पानी कराया जा रहा है। बच्चियां उत्साह के साथ बैठी हैं, अपने डोज लगाने का इंतज़ार कर रही है। रजिस्ट्रेशन के लिए भी उनके मन में बहुत अधिक उत्साह है। बाहर या कम से कम हमारे स्कूल से साठ परसेंट लड़कियां गांव से आ रही हैं और गांव की लड़कियां बहुत, उनमें बहुत अधिक उत्साह है। पहले मतलब बच्चों के अपने को ऐसा लगता है कि बच्चों के मन में डर है, लेकिन बिल्कुल भी किसी भी प्रकार का वैक्सीन के प्रति उनको कोई डर नहीं है और बड़े उत्साह के साथ। और हमारे स्कूल में भी एक उत्साहपूर्ण माहौल है, वो भी हमको भी देख के अच्छा लग रहा है। बच्चों को हमने दो दिन पहले व्हाट्सएप के माध्यम से फ़ोन लगा करके उनको इस वैक्सीन के प्रति उनका जो डर था उसको हमने भगाया है और उनके मन में एक उत्साह जागृत जागृत किया है कि भाई वैक्सीन लगाना चाहिए ताकि हमारा और हमारे परिवार का स्वास्थ्य अच्छा रहे।
तीन जनवरी के दिन हमारे स्कूल में वैक्सीनेशन का कार्यक्रम चालू हुआ है। आज हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने हम बच्चों की तरफ भी ध्यान दिया है और उनके सपना जो उन्होंने सौ करोड़ युवाओं को वैक्सीनेशन लगाने का टारगेट बनाया था, जिसमें वो पूर्णतः सफल हुए। और मेरा मानना है कि इसी बच्चों के वैक्सीनेशन के टारगेट में वह सौ करोड़ पूरा करने में बहुत जल्दी सफल होंगे। आज हमारे विद्यालय में जो एक ये वैक्सीनेशन कार्यक्रम हो रहा है, उसे एक उत्साह के रूप में मनाया जा रहा है। पूरे स्कूल को गुब्बारे से सजाया गया है तथा यहाँ बच्चों को जिन्हें जिन्हें वैक्सीनेशन लग गई है उन्हें उन्हें नाश्ता पानी के लिए सारी व्यवस्था सुनिश्चित की गई है तथा संपूर्ण अभी मैं फ़िलहाल वैक्सीनेशन लगवा के आई हूँ और मुझे बिल्कुल भी पता नहीं चला कि कुछ हुआ है, कुछ चींटी ने काटा ऐसा लगा।
बाबा महाकाल और काल भैरव का आशीर्वाद लेने के बाद नवागत डी आई जी अनिल सिंह कुशवाहा ने पदभार ग्रहण किया। करीब एक महीने के बाद डी आई जी पद पर ज्वाइनिंग हुई है। नवागत डी आई जी पूर्व में एडिशनल एस पी के पद पर उज्जैन में कार्य कर चुके हैं। महिला अपराध, एट्रोसिटी एक्ट और गंभीर अपराधों पर ज्यादा ध्यान डी आई जी देंगे।
आज मैंने बतौर डी आई जी उज्जैन ज्वाइन किया है। जो पुलिस की तीन ही प्राथमिकताएं मेन होती हैं, उसमें एक होता है अपराध और अपराधियों के खिलाफ कार्रवाई, दूसरा कानून व्यवस्था और तीसरा होता है वी आई पी ड्यूटी जो है। तो हम हमारा जहां अपराध से कंसर्न है, मेरा ज़्यादा कंसर्न रहेगा महिला संबंधी अपराधों के और एट्रोसिटीज़ जो है अनुसूचित जाति जनजाति के खिलाफ जो अपराध उन पर रहेंगे, और उसके अलावा जो गंभीर अपराध होंगे उनमें ध्यान रखा जाएगा विशेष तौर पर, उस पर मॉनिटरिंग हम करेंगे उसमें।
इंदौर में लगातार बढ़ रहे कोरोना के मरीजों ने स्वास्थ्य विभाग की चिंताएं बढ़ा दी हैं। बढ़ते मरीजों की संख्या को अधिकारियों ने तीसरी लहर की दस्तक बताया है और सभी को गाइडलाइंस का पालन करने के निर्देश जारी किए हैं।
हमारे पास चूँकि अभी कल भी देखा जाए तो लगभग एक सौ दस मरीज नए पॉजिटिव आए हैं और उसके बाद जो देख रहे हैं कि सैंपल का अगर हमारे टेस्ट पॉजिटिव थे तो वो लगभग एक सौ बीस के आसपास पॉजिटिव, उसमें से दस रिपीट सैंपल पॉजिटिव। अभी भी चार सौ तिहत्तर पेशेंट के आसपास हमारे जो है एक्टिव पेशेंट के आसपास है।
तो ये काफ़ी एक बड़ा, बहुत बड़ा आंकड़ा है इंदौर के लिए कि काफ़ी दिनों बाद एक नहीं तीन अंकों में चला गया। मतलब अभी तक हम लोगों को लगता था कि दो पेशेंट, चार पेशेंट, फिर दो अंकों में आया और अब एकदम से अचानक तीन अंकों में आना एक भयावह स्थिति है। तो कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि हमको तीसरी लहर की दस्तक दे रहे। तो मेरी आम आदमी से भी यही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ अब थोड़ा ये केसेस बढ़ रहे हैं कोविड के, तो कोविड के जो प्रोटोकॉल्स उसको बराबर फॉलो करिए और जितना हो सके आप मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और सैनिटाइज का यूज़ करें।
प्रदेश सरकार द्वारा निगम मंडलों में की गई नियुक्ति के बाद पदभार ग्रहण करने का सिलसिला लगातार राजधानी भोपाल में जारी है। सोमवार को मध्य प्रदेश राज्य पर्यटन विकास निगम के नवनियुक्त अध्यक्ष विनोद गोंटिया व उपाध्यक्ष नरेंद्र सिंह तोमर ने शहर के भदभदा रोड स्थित पर्यटन भवन मुख्यालय पहुंचकर विधिवत अपना कार्यभार ग्रहण किया।
आज मैं हमारे नए टूरिज्म कॉरपोरेशन के चेयरमैन और वाइस चेयरमैन आदरणीय विनोद गोटिया जी और नरेंद्र सिंह तोमर जी, जो हमारे एक अच्छे कार्यकर्ता हैं, जिन्होंने हमेशा भारतीय जनता पार्टी के काम को आगे बढ़ाने के लिए अपने जीवन का महत्वपूर्ण समय लगाकर काम किया है, ऐसे कार्यकर्ताओं को अवसर मिले हैं और एक नहीं सभी कॉरपोरेशन के अंदर इस प्रकार के हमारे कार्यकर्ताओं को अवसर मिले। मैं आदरणीय विनोद जी को, नरेंद्र जी को बहुत बहुत शुभकामना देता हूं भारतीय जनता पार्टी की ओर से। और उनके नेतृत्व में मध्य प्रदेश पर्यटन के क्षेत्र में जिन ऊंचाइयों को छुआ है, इस देश के अंदर जो स्थान बनाया है, मुझे पूर्ण विश्वास है कि हमारे दोनों कार्यकर्ताओं के नेतृत्व में मध्य प्रदेश पर्यटन के क्षेत्र में और आगामी नए आयाम स्थापित करेगा। इसी आशा और विश्वास के साथ मैं उनको पुनः एक बार बधाई देता हूँ।
मध्य प्रदेश के पर्यटन को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाना ये मेरा प्रयास रहेगा। माननीय मुख्यमंत्री जी ने और माननीय प्रदेश के संगठन ने मेरे ऊपर जो विश्वास व्यक्त किया है, उस विश्वास को और मजबूत करना ये प्राथमिकता रहेगी। पर्यटन के माध्यम से रोजगार को जनरेट करना, इस दिशा में काम करूंगा और टूरिस्ट के जो नए डेस्टिनेशन मध्य प्रदेश में हो सकते हैं उनको विचार भी करूंगा, उन पर काम भी करूंगा और उनको नई ऊंचाइयां देने का प्रयास करूंगा।
नातरा एवं झगड़ा प्रथा जैसी कुरीतियों पर प्रतिबंध लगाने के लिए पुलिस हर संभव प्रयास कर रही है। राजगढ़ के छापीहेड़ा में भी नातरा का मामला सामने आया, जहां आरोपी ने पीड़ित परिवार से नातरे झगड़े के रूप में दस लाख रुपए मांगे। पीड़ित की शिकायत पर आरोपी के विरुद्ध पंजीबद्ध कर विवेचना में लिया गया।
श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय राजगढ़, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक महोदय राजगढ़ एवं अन्य वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा नातरा झगड़ा प्रथा के विरुद्ध कार्रवाई करने हेतु लगातार आदेश एवं निर्देश प्राप्त होते रहते हैं। दिनांक एक एक बाईस को फरियादी भेरूलाल तंवर ने थाना हाजिर आकर बताया कि उसकी बेटी की शादी दो साल पहले ग्राम सालपुरा के रोड़ू तंवर से की गई थी। करीबन एक साल पहले रोड़ू तंवर उनकी बेटी को वापस उनके घर छोड़ गया और तभी से रोड़ू तंवर और उसका भाई राजू तंवर भेरू भेरूलाल तंवर से नातरा झगड़ा के दस लाख रुपए की मांग कर रहा है और धमकी दे रहा है कि अगर हमें नातरा झगड़ा के पैसे नहीं दिए तो ग्राम में नुकसान करेंगे। और दिनांक इकतीस बारह इक्कीस को राजू तंवर और रोडू तंवर ने फरियादी भेरूलाल तंवर के जवाई बद्रीलाल एवं अन्य लोगों की फसल नष्ट की है। उनकी रिपोर्ट पर एक एक बाईस को अपराध क्रमांक एक बटे बाईस धारा तीन सौ चौरासी चार सौ सत्ताईस का कायम की गई है और बहुत ही शीघ्र आरोपियों की गिरफ्तारी कर ली जाएगी।
जीरापुर में लूट की घटना को अंजाम देने वाले दो आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। आरोपियों के पास से मशरूका जब्त की गई है। मोटरसाइकिल पर सवार अज्ञात तीन बदमाशों ने अलग अलग स्थानों से लूट की घटना को अंजाम दिया था।
एक जो कॉलोनियाँ हैं, जीरापुर की कॉलोनी है, उस कॉलोनियों में कोई तीन दो लड़के मोटरसाइकिल पे, तीन लड़के मोटरसाइकिल पे घूम रहे हैं और एक फरियादी है, उस फरियादी का मोबाइल उन्होंने छीन लिया। कुछ ही देर बाद उन्होंने एक और लोकेश नाम का एक फरियादी था, उसका भी मोबाइल उन्होंने छीन लिया। एक लेडी कॉलोनी में घूम रही थी, उस मोबाइल से बात करते हुए उसका भी मोबाइल उन्होंने छीन लिया। इस सूचना पर तत्काल ही प्रकरण पंजीबद्ध किया गया और उन आरोपियों की तलाश शुरू की गई। एक टीम का गठन किया गया जो सब इंस्पेक्टर मंगल सिंह राठौर और उनके दो तीन लोगों को उसमें शामिल किया गया और तत्काल ही आरोपियों की तलाश शुरू की। ऐसे एक मुखबिर की सूचना मिली कि एक व्यक्ति जो है वो झाड़मों में एक मोबाइल को बेचने की फिराक में घूम रहा है। जैसे ये सूचना प्राप्त हुई वैसे ही उस वहाँ उस लड़के को पकड़ा जो मोबाइल बेचने की फिराक में था, उसको पकड़ा। उसने अपना नाम आनंद बताया और उसको लेकर के आए। फिर उसने बताया कि उसके और दो साथी हैं, उसने उनके नाम राहुल और सुरेश, उनके साथ में उसने एक मोटरसाइकिल पे ये तीनों ही घटनाओं को अंजाम दिया था, जो काफ़ी महंगे महंगे मोबाइल थे वो। उनसे पूछताछ की और एक व्यक्ति उसमें से दो को गिरफ्तार कर लिया। मोटरसाइकिल मोटरसाइकिल भी मिल गई और जो दो दो मोबाइल हैं, एक व्यक्ति फरार है और उससे तीनों ये जीरापुर के आसपास के ही रहने वाले हैं।
आरोपी तीनों कहाँ के?
इनको गिरफ्तार कर करके उनसे सी आर भी लिया लिया गया और उनसे पूछताछ की गई। एक व्यक्ति फरार है जिसको भी बहुत जल्दी गिरफ्तार कर लेंगे।
प्रदेश में निगम मंडलों में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा की गई राजनीतिक नियुक्तियों के बाद राजनेताओं का राजधानी पहुंचकर पदभार ग्रहण करने का सिलसिला लगातार जारी है। सोमवार को धार जिले की बदनावर विधानसभा के नेता राजेश अग्रवाल ने Madhya Pradesh state civil supply operation का उपाध्यक्ष का पदभार ग्रहण किया। राजेश अग्रवाल पूर्व में मंडी बोर्ड के डायरेक्टर भी रह चुके हैं।
मैंने आज ही विभाग का पदभार ग्रहण किया है। इसमें जैसे समर्थन मूल्य की खरीदी हमारे विभाग के अंतर्गत आती है। गरीबों का जो मेन काम है कंट्रोल, जो उचित मूल्य की दुकानें हमारे विभाग के में आती है। हम प्रयास करेंगे कि गरीबों को अच्छा क्वालिटी का उनको खाद्यान्न मिले, गरीबों के साथ भेदभाव नहीं हो। साथ ही समर्थन मूल्य की खरीदी में किसानों को असुविधा नहीं हो, किसानों को समय पे भुगतान हो, किसानों का समय पे माल तुले, उनको लाइन में नहीं लगना पड़े। कभी कभी मैं खुद किसान हूँ, मैं देखने में आता है कि कभी बारदान की कमी हो जाती, कभी क्या हो जाती है। तो हम ये ऐसा प्रयास करेंगे कि हमारा किसान लाइन में नहीं लगे, किसान जाए केंद्र पे और उसका माल तुल जाए। और अन्य जो भी चीज़ें हैं, अभी आज तो मैं बैठा हूँ, मैं सब समझूंगा। हमारे माननीय अध्यक्ष जी, हमारे मंत्री जी हमें और मार्गदर्शन देंगे। हम सब मिलके इस मध्य प्रदेश में जो सबसे सेंसिटिव विभाग है, ये गरीबों से जुड़ा हुआ खाद्य आपूर्ति, ये इस, इस विभाग के द्वारा जो गरीबों को राशन दिया जाता है वो अच्छी गुणवत्ता का हो, उन्हें समय पर राशन मिले, है ना। और हमारे माननीय मंत्री जी बोल रहे हैं कि अब तो अपन घर पहुंच सेवा देंगे, जो हमारे गरीब लोगों को उनके घर घर राशन पहुंचाएंगे। मुख्यमंत्री जी ने घोषणा की है कि हम अब गरीबों को लाइन में नहीं लगना पड़ेगा राशन के लिए, उनका राशन उनके घर पहुंचाया जाएगा।
इंदौर में पाटनीपुरा स्थित गली नंबर दो में कुछ लोग अवैध रूप से बड़े सिलेंडरों में से एल पी जी गैस निकालकर छोटे सिलेंडरों में भर रहे हैं। सूचना मिलने के बाद जिला प्रशासन व एम आई जी पुलिस थाना संयुक्त कार्रवाई को अंजाम दिया गया। अधिकारी ने बताया कि मौके से सैंतालीस किलोग्राम सहित चौदह किलोग्राम छोटे सिलेंडर भी मिले हैं।
आ, आज जिला खाद्य कार्यालय में आ, सूचना प्राप्त हुई थी कि पाटनीपुरा में कुछ लोग हैं जो अवैध गैस रिफिलिंग का काम करते हैं। तो जिला आपूर्ति नियंत्रक सुश्री मीना मालाकार मैडम ने एक टीम बनाकर हमको भेजा था यहाँ पे। मेरे साथ दिलीप मनवारे जी, सोनी दिनकर मैडम, राहुल शर्मा जी आए हुए हैं। हमने यहाँ पाटनीपुरा में गली नंबर दो है गीता चौक के पास, वहाँ पे एम आई जी थाने के कुछ पुलिस वाले हैं, उनके साथ छापा मारा है। यहाँ पे हमको चौदह नग सैंतालीस किलोग्राम के बड़े गैस सिलेंडर मिले हैं। हमें सात नग चौदह किलोग्राम के गैस सिलेंडर मिले हैं और तेईस नग छोटे तीन किलोग्राम के सिलेंडर मिले हैं। इसके साथ हमें तेईस बंसियां मिली हैं जिससे कि गैस रिफिलिंग का काम किया जाता है। तीन रेगुलेटर और नली के साथ मिले हैं हमको यहाँ पे। ये ये मौके पर हमको मिला है। मौके पे एक ये अकील अंसारी करके लड़का है, उसने अपने बयान में एक्सेप्ट किया है कि वो कहीं से ये सिलेंडर्स लेके आता है और उसके यहाँ ये जो छोटे सिलेंडर वाले लोग आते हैं, बड़े सिलेंडर से इन्हीं बंसियों के सहारे से छोटे सिलेंडरों में गैस रिफिल करके देता है।
मध्य प्रदेश सरकार ने पच्चीस बी जे पी नेताओं को प्रदेश के विभिन्न मंडल और निगमों के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के पदों पर नियुक्त किया है। Madhya Pradesh State Agro Industries Development Corporation का अध्यक्ष एदल सिंह कसाना को बनाया गया है। सोमवार को उन्होंने राजधानी के पंचानंग स्थित दफ्तर में पहुंचकर पूजा अर्चना कर कार्यभार ग्रहण किया। इस मौके पर एदल सिंह कसाना ने कहा कि वे पूरी ईमानदारी के साथ मिली जिम्मेदारी का निर्वहन करेंगे।
देखिए, आज मैंने पदभार ग्रहण किया है और नेक्स्ट मीटिंग जब मेरी आपकी होगी, जब मैं आपको अपनी प्राथमिकता बताऊंगा, हम वही करेंगे जो किसानों के हित में होगा। ये किसानों की सरकार है, सर्वहारा वर्ग की सरकार है और किसानों के हित में होगा वो हम अच्छे से अच्छा करेंगे।
वीडियो को लाइक और शेयर करें। mradubhashi से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और खबरों के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।